Hello friends, welcome to our channel. Friends, daily की तरह हम GK CHALENGE में आज डिस्कस करेंगे history gk से रिलेटेड आपके मगध राज्य प्लस सिकंदर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जी हाँ फ्रेंड्स, आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है ये वीडियो। आपको 10 सेकेंड का टाइम दिया जाएगा फ्रेंड्स, अगर आपको आंसर पता है तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और GK CHALENGE में और भी जो आपके फ्रेंड्स कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनको भी आप इसमें जोड़ सकते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन अभी आपके स्क्रीन पर है फ्रेंड्स, मगध के सबसे प्राचीन वंश का संस्थापक कौन थे? बताइए फ्रेंड्स, मगध के सबसे प्राचीन वंश के संस्थापक के बारे में पूछा गया है। महाकोशला, ऑप्शन बी बृहद्रथ, सी कुणिक या फिर डी घनानंद। बताइए कौन सा करेक्ट होगा? मगध के सबसे प्राचीन वंश के संस्थापक कौन है? तो फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मगध के सबसे प्राचीन वंश के संस्थापक थे बृहद्रथ। और इसकी जो राजधानी थी वो थी राजगृह, और बृहद्रथ का जो पुत्र था वो था जरासंध। तो इसके बारे में आपको इतनी इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं अभी। नंद वंश का अंतिम सम्राट कौन था? फ्रेंड्स बताइए, नंद वंश का अंतिम सम्राट कौन था? घनानंद, महापद घनानंद या फिर कलाशोक या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर होगा? बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट होगा? नंद वंश का अंतिम सम्राट जो था वो था ऑप्शन नंबर ए, यानी कि घनानंद। ठीक है, अगर वही फर्स्ट जो नंद वंश का सम्राट अंतिम ना होकर बस पूछे कि नंद वंश का जो है संस्थापक कौन था, तो फ्रेंड्स आप सिंपली कह सकते हो कि महापद्मनंद जो थे वो थे नंद वंश के संस्थापक। लेकिन अंतिम शासक या फिर अंतिम सम्राट के बारे में पूछे तो आपका option number A Ghananand correct हो जाएगा। और फ्रेंड्स अगर हम नंद वंश का अंतिम शासक के बारे में डिस्कस कर रहे हैं तो आपको ये भी पता होनी चाहिए यह सिकंदर का समकालीन था और इसे चंद्रगुप्त मौर्य ने युद्ध में पराजित किया। ठीक है, और मगध पर एक नए वंश मौर्य वंश की स्थापना की थी। तो आपको ये बातें पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी आपकी स्क्रीन पर है, मगध के राजा अजातशत्रु का सदैव किस राज्य के साथ युद्ध रहा है? बताइए, हमेशा के लिए जो है अजातशत्रु का आ, मतलब युद्ध किससे रहा है? मगध के राजा अजातशत्रु। फ्रेंड्स अभी हम इसके बारे में और भी अच्छे से जानेंगे कि ये कौन था। ठीक है, तो बताइए अभी आंसर कौन सा होगा, वैशाली, पंचाल या फिर दोनों के मध्य या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स बताइए इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा। मगध के राजा अजातशत्रु का सदैव किस गणराज्य के साथ युद्ध रहा है? तो फ्रेंड्स इसका ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट हो जाएगा। मगध के राजा अजातशत्रु का जो सदैव युद्ध रहा है वो रहा है वैशाली के साथ। और अजातशत्रु ने जो है अपने मंत्री की सहायता का नाम लेकर, ठीक है, वर्षकार था जो, इसकी सहायता लेकर अजातशत्रु ने जो है वैशाली पर विजय प्राप्त किया था। ठीक है, और जो ये बिंबिसार का जो है ये पुत्र है। अभी इसके बारे में हमें और भी आगे देखने को मिलेंगे क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस सदी में हुआ था? फ्रेंड्स आपको मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, प्रथम मगध सम्राट का उत्कर्ष। सॉरी फ्रेंड्स बताइए कौन सा करेक्ट आंसर होगा, चौथी सदी, दूसरी सदी, छठी सदी या फिर पांचवी सदी? तो फ्रेंड्स देखिए प्रथम मगध साम्राज्य का जो उत्कर्ष था, ठीक है, जो उत्कर्ष हुआ वो हुआ ऑप्शन नंबर सी यानी कि छठी सदी में। ठीक है, नेक्स्ट आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन है कि निम्न में से मगध का कौन सा शासक राजा सिकंदर के समकालीन था? बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर होगा, महापद्मनंद, घनानंद या फिर शुक्ल या फिर चंद्रगुप्त? निम्न में से मगध का कौन सा शासक राजा सिकंदर के समकालीन था? फ्रेंड्स अभी हमने कुछ समय पहले ये डिस्कस किया था, आप अंदाजा लगाकर भी बता सकते हो कौन सा करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि हमने अभी पढ़ा था या सिकंदर का समकालीन था। ठीक है, तो कौन था जिसने इसे चंद्रगुप्त मौर्य ने युद्ध में पराजित किया था और मगध पर एक नए वंश जो कि मौर्य वंश अभी हम नेक्स्ट वीडियोज में पढ़ेंगे उसकी स्थापना हुई थी। तो बताइए फ्रेंड्स देखो जो घनानंद जो कि नंद वंश का अंतिम शासक था घनानंद, ठीक है, यह सिकंदर का समकालीन था, यानी कि जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी घनानंद। ठीक है, आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, आप वीडियो को एक बार और रिपीट करके देख लेंगे तो बहुत ही अच्छे से आप इसे याद रख सकेंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? फ्रेंड्स बताइए, पाटलिपुत्र, वैशाली, राजगृह या फिर चंपा? फ्रेंड्स अभी हमने वीडियो स्टार्टिंग में ही आपको बताया था कि मगध के सबसे प्राचीन वंश के संस्थापक कौन थे, तो बृहद्रथ, ठीक है, और राजधानी क्या थी? तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि राजगृह, जिसे हम गिरिब्रज भी कहते हैं। ठीक है, तो ये आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन है, सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया था? ये मोस्ट इंपोर्टेंट इस वीडियो का क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बताइए सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया था?
बताइए फ्रेंड्स, 323 ईसा पूर्व या फिर 326 ईसा पूर्व या फिर 326, दोनों एक ही ऑप्शन हो गया है, या फिर 323। तो बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर होगा? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, 326 ईसा पूर्व में जो है। अब देखो फ्रेंड्स आपको यहाँ बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा होगा 326 ईस्वी में, लेकिन नहीं फ्रेंड्स 326 ईसा पूर्व यानी कि 326 बीसी में जो है सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन अभी आपकी स्क्रीन पर है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, हमने बहुत ही अच्छे से ट्रिक के माध्यम से ये डिस्कस किया था। 16 महाजनपदों की सूची मिलती है, किसमें मिलती है? महाभारत से या फिर अंगुत्तर निकाय से या फिर छंदोग्य से या फिर तो बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर होगा? तो आपको सिंपली पता होगा कि 16 महा जो जनपद है उनकी सूची हमें अंगुत्तर निकाय से मिलती है, ठीक है, जो कि बौद्ध धर्म से रिलेटेड है, ठीक है। तो हमने ये बहुत ही अच्छे से डिस्कस किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी आपकी स्क्रीन पर है, अभिलेख से प्रकट होता है कि नंद राजा के आदेश से एक नहर खोदी गई थी, तो वो नहर कौन सी थी? बताना है फ्रेंड्स कौन सी नहर थी। अभिलेख से प्रकट होता है कि नंद राजा के आदेश से एक नहर खोदी गई थी। अभी हमने नंद वंश के बारे में बहुत ही अच्छे से जाना, तो वो नहर जो खोदी गई उसका नाम क्या था? मगध में या फिर कलिंग में या फिर वेंग में या फिर इनमें से कोई नहीं। कहाँ खोदी गई थी फ्रेंड्स? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, जो अभिलेख से प्रकट होता है, ठीक है, नंद राजा के आदेश पर ये नहर कलिंग में खोदी गई थी। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, बिंबिसार ने मगध पर कितने वर्षों तक शासन किया था? बताइए फ्रेंड्स। तो बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर होगा? तो आपको पता होना चाहिए जो बिंबिसार है उसने मगध पर बावन वर्षों तक जो है उसने शासन किया था। और फ्रेंड्स आपको ये भी पता होना चाहिए, हमने आपको पहले ही बताया था, जो अजात शत्रु है वो बिंबिसार का पुत्र था और बिंबिसार की हत्या उसके पुत्र अजात शत्रु ने कर दी और वह चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व में मगध की गद्दी पर बैठ गया। फ्रेंड्स आप देख सकते हो जो इसका पुत्र था बिंबिसार का अजात शत्रु, उसने अपने पिता यानी कि बिंबिसार की जो है हत्या कर दी और खुद गद्दी पर बैठ गया चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व में, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ से एक और क्वेश्चन बनता है, अभी नेक्स्ट में हम जानेंगे, ठीक है। और जो अजात शत्रु था वो जैन धर्म का अनुयायी था।
और जो अजात शत्रु है ना, उसने बावन वर्षों तक मगध पर शासन किया था। तो इसके बारे में आपको इतनी इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। नेक्स्ट फ्रेंड्स आ जाता है, अजात शत्रु का उपनाम क्या था? कुड़िक, चेलना, अंग या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट होगा? अजात शत्रु का उपनाम क्या था? तो फ्रेंड्स आपको सिंपली पता होना चाहिए कि जो अजात शत्रु था उसका उपनाम कुणिक था। ठीक है, कुणिक। तो इसका correct answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, बिंबिसार की हत्या किसने की? फ्रेंड्स अभी हमने कुछ समय पहले ये जाना कि बिंबिसार की हत्या खुद उसके पुत्र ने की थी और चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व में वो गद्दी पर बैठा था। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर, पाटली ग्राम की स्थापना किसने की थी? उदयन ने, सिकंदर ने या फिर ये सभी ने? बताइए फ्रेंड्स, पाटलिग्राम की स्थापना किसने की थी? तो फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि जो पाटलिग्राम है इसकी स्थापना उदयनिन उदयन ने की थी, जो कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। और फ्रेंड्स एक ऑप्शन और आपको मिल जाएगा, यहाँ देख रहे हो काला शोक, तो ये क्यों प्रसिद्ध है आपको हर ऑप्शन में दिख देखने को मिल रहा होगा। तो देखिए शिशुनाग का जो उत्तराधिकारी कालाशोक पुनः राजधानी को पाटलिपुत्र में ले लिया गया था और शिशुनाग ने अपनी राजधानी पाटलिपुत्र से हटाकर वैशाली में स्थापित किया था। यह बस आपको इम्पोर्टेंट देने वाली बात यह है कि शिशुनाग का उत्तराधिकारी कालाशोक, ठीक है, शिशुनाग का जो उत्तराधिकारी था वो था कालाशोक ने पुनः राजधानी को पाटलिपुत्र में ले लिया था। तो यहाँ से आपको इतनी बातें पता होनी चाहिए। और शिशुनाग का वंश का जो अंतिम राजा था वो था नंदी वर्धन। ठीक है, तो इसके बारे में आपको इतनी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। नेक्स्ट अभी आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है, सिकंदर का जन्म कब हुआ था? फ्रेंड्स आपको बताना है सिकंदर का जन्म कब हुआ था। तीन सौ छप्पन ईस्वी पूर्व, तीन सौ संतावन ईस्वी, चार सौ तेईस ईस्वी पूर्व या फिर दो सौ चौंतीस ईस्वी। बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर होगा। तो सिकंदर का जो जन्म हुआ था वो हुआ था तीन सौ छप्पन ईसा पूर्व में। ठीक है, तो आपको ये पता होनी चाहिए 356 बीसी में जो है सिकंदर का जन्म हुआ था। नेक्स्ट अभी आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है, सिकंदर का पिता कौन था? फिलिप, मकदूनिया या फिर कुनिक? तो बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिकंदर का पिता कौन था?
और इससे रिलेटेड आपके बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे। सिकंदर का पिता कौन था? तो फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कुनिक तो अजातशत्रु का उपनाम था, ये सिंपली आपको पता है। और देखिए फ्रेंड्स सिकंदर का जो है पिता का नाम फिलिप था, ठीक है। और मकदुनिया, ये भी आपको पता होना चाहिए, मकदुनिया का शासक था फिलिप, यानी कि फिलिप तीन सौ उनसठ ईसा पूर्व में मकदुनिया का शासक बना और इसकी हत्या तीन सौ मतलब तीन सौ उनतीस ईसा पूर्व में कर दी गई। तो आपको बस इतनी पता, इतनी बातें पता होनी चाहिए कि सिकंदर का जो पिता था वो था फिलिप और वो मकदूनिया का शासक था, ठीक है। नेक्स्ट अभी आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, सिकंदर किसका शिष्य था? व्यास का, अरस्तु का या फिर सेल्यूकस का? बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? तो बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर होगा? सिकंदर किसका शिष्य था, व्यास का या फिर अरस्तु का या फिर सेल्यूकस का? तो आपका, आपको तो सिंपली पता होगा सिकंदर तो था वो अरस्तु का शिष्य था और इसने भारत पर कब आक्रमण किया था? तो फ्रेंड्स 326 ईसा पूर्व में इसने भारत पर आक्रमण करना प्रारंभ किया था। और यहाँ एक और आपको नाम देखने को मिला है सेल्यूकस, जो कि सिकंदर का सेनापति था, ठीक है। इसके बारे में आपको इतनी इन्फॉर्मेशन जो है पता होनी चाहिए। और ब्यास से रिलेटेड भी तो देखो फ्रेंड्स, सिकंदर की जो सेना ने ब्यास नदी के पश्चिमी तट पर पहुंचकर उसे पार करने से इनकार कर दिया था, तो इसीलिए जो है ये प्रसिद्ध है। और सिकंदर मतलब भारत कब लौटा, तो आपको पता होना चाहिए सिकंदर स्थल मार्ग द्वारा 325 ईसा पूर्व में भारत से लौटा था, ठीक है। और उसकी मृत्यु कब हुई थी? तो सिकंदर की मृत्यु जो हुई थी वो तीन सौ तेईस ईसा पूर्व में, ठीक है। फ्रेंड्स देखो ये इंपॉर्टेंट है, सिकंदर की मृत्यु 323 ईसा पूर्व यानी कि बीसी में बेबीलोन, बेबीलोन में हुई थी और 33 वर्ष की अवस्था में जो है सिकंदर की मृत्यु हो गई थी, ठीक है। और एक इम्पोर्टेंट अगर मान लो पूछ दिया जाए कि सिकंदर का प्रिय घोड़ा कौन था, तो आपको पता होना चाहिए कि सिकंदर का प्रिय घोड़ा था बहु बहु फेफला था, ठीक है। और इसी नाम पर इसने झेलम नदी के तट पर बहु केफला नामक नगर बसाया था। तो आपको ये बातें पता होनी चाहिए, सिकंदर का प्रिय घोड़ा था बहु केफला और इसी नाम पर इसने जो झेलम नदी है उसके तट पर जो है अपना एक नगर बसाया था जिसका नाम उसने रखा था बहु केफला। तो ये थी कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि मौर्य साम्राज्य से रिलेटेड होंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो भी आपके फ्रेंड्स हैं उनको जरूर शेयर करिए। फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Thanks for watching.